आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, यहाँ पे मैं प्रश्न दिया हुआ है कि हमें प्रश्न में देखिए कहा है कि एक तत्व की अंतः केंद्रित घनीय जो है अंतरा केंद्रित घनीय संरचना यानी कि bcc जो है संरचना के साथ कोर लंबाई जो कि यहाँ पर देखिए दी हुई है 444 पिकोमीटर होती है, तो तत्व का तत्व का घनत्व जो है 7.4 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है, तो तत्व के 404 ग्राम में कितने परमाणु उपस्थित होंगे, तो वो हमें यहाँ पर देखना है। हमें यहाँ पर देखिए इसके लिए चार विकल्प दिए हुए हैं। हमें चार विकल्प ये देखिए दे रखे हैं कि तीन, तीन दशमलव, तीन दशमलव एक दो गुणे में दस की घात माइनस चौबीस एकक कोष्ठिका, या दूसरा नौ दशमलव दो चार जो कि गुणे में दस की घात चौबीस जो कि एक कोष्ठिका, छः दशमलव चार एक गुणे में दस की घात तेईस जो कि एक कोष्ठिका, या हमारा बारह दशमलव जीरो आठ जो कि गुणे में दस की घात तेईस जो है एक कोष्ठिका। ये हमें देखिए दिए हुए हैं। चलिए यहाँ पर देखते हैं, इसको हल करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर अगर बात करते हैं हम कि देखिए यहाँ पर जो कि देखें कि एकक कोष्ठ, एकक कोष्ठिका की बात करें कि यहाँ पर जो एकक कोष्ठिका है उसकी लंबाई जो है, एकक कोष्ठिका की लंबाई जो कि अगर हम देखें तो वो हमारी एकक कोष्ठिका की लंबाई देखिए हमारी क्या दी हुई है, 444 पिकोमीटर। चलिए और अब बात करें कि एक पिकोमीटर क्या होता है, बराबर हमारा होता है 10 की घात माइनस दस सेंटीमीटर के। तो यहाँ पर अगर हम इसको सेंटीमीटर में करेंगे इसको तो क्या आ जाएगा, 444 गुणे में 10 की घात माइनस दस सेंटीमीटर। तो ये हमारी देखिए यहाँ से वैल्यू आ जाएगी। चलिए अब यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारा जो कि बात करें कि इस प्रश्न में आगे अगर बढ़ें तो हम जो है जानते हैं कि परमाणु के द्रव्यमान, देखिए हम जो कि बात करें एकक कोष्ठिका की, तो एकक कोष्ठिका जो है उसका आयतन जो कि अगर देखें तो देखिए एकक कोष्ठिका, एकक कोष्ठिका, कोष्ठिका जो है एकक कोष्ठिका उसका जो आयतन है, कोष्ठिका का आयतन, तो वो जो कि क्या आ जाएगी, जो हमारी देखिए लंबाई दिया हुआ है इसका जो कि क्या हो जाएगा, क्यूब। तो यहाँ पर ये जो कि हमारा जो है इसका क्या होगा, क्यूब होगा, यानी कि आ जाएगा 444 गुणे में 10 की घात माइनस दस सेंटीमीटर का क्यूब। तो ये होगा। तो यहाँ पर देखिए क्यूब करेंगे इसको, अगर हल करते हैं तो हल, यहाँ पर हल करते हैं, देखिए क्या हो जाएगा हल करने पर यहाँ पे। तो ये हमारा हल करते हैं अगर, तो हल करने पर देखिए वैल्यू जो आती है वो हमारी देखिए यहाँ पर आ जाएगी आठ आठ सात आठ सात पाँच दो आठ जो है पाँच दो आठ तीन चार तीन चार आठ गुणे में गुणे में दस तय तीस, यानी कि दस की घात माइनस जो कि तीस जो है यहाँ पर आ जाएगा, दस तय तीस जो कि गुणा होगा तो यहाँ से दस की घात माइनस तीस जो कि सेंटीमीटर क्यूब ये जो कि हो जाएगा। और यहाँ पर इसको देखिए अब थोड़ा जो कि सिंपल करते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, यानी कि यहाँ पर इसको शिफ्ट करेंगे तो ये आ जाएगा देखिए सिंपल करने पर eight point seven eight point seven into सात आया, यानी कि दस की घात क्या आ जाएगा माइनस तेईस सेंटीमीटर क्यूब। तो ये जो कि हम यहाँ से इस तरीके से देख कर सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पर हम देखते हैं कि ये हमारा जो कि आ गया हमारा यहाँ पर जो है, अगर बात करें कि आयतन जो है देखें तो ये आ जाएगा। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारा 404 ग्राम, देखिए हमें प्रश्न में क्या कहा है, 404 ग्राम के लिए परमाणु उपस्थित, तो वो हम अगर देखें तो वो जो कि हम यहाँ पर निकालते हैं सबसे पहले देखें तो यहाँ पर अब जो कि अगला जो है हल करते हैं कि हमारा जो कि तत्व जो है, तत्व के 404 ग्राम 404 ग्राम का आयतन आयतन तो वो देखिए क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा जो कि द्रव्यमान द्रव्यमान बटे में घनत्व, द्रव्यमान बटे में घनत्व, ये होता है। तो देखिए यहाँ पर द्रव्यमान भी हमें पता है, घनत्व भी हमें पता है, तो यहाँ पर देखिए रख देते हैं। तो हमारा द्रव्यमान तो यही 404 जो है ग्राम, 404 ग्राम, और घनत्व देखिए क्या हो जाएगा, घनत्व यहाँ पर देखिए हमारा जो कि बहत्तर जो है, ये देखिए दिया हुआ है बहत्तर सॉरी सेवन पॉइंट टू जो कि सेवन पॉइंट टू जो है ग्राम पर सेंटीमीटर जो है क्यूब। तो चलिए यहाँ पर रख देते हैं। तो यहाँ पर ये रखेंगे अगर seven point seven point two जो है सेवन पॉइंट टू ग्राम पर जो कि सेंटीमीटर क्यूब, तो यहाँ से देखिए हल करेंगे, सेंटीमीटर क्यूब ऊपर जाएगा, तो यहाँ से हल होने पर ये आ जाएगा छप्पन दशमलव एक एक सेंटीमीटर क्यूब ये आ जाएगा। चलिए अब यहाँ पर जो कि हम देखते हैं कि हमारा जो है एक, एक जो कि आयतन में एकक कोष्ठिका का आयतन, एक आयतन में जो कि एकक कोष्ठिका का आयतन जो है अगर बात करें तो देखिए एक जो कि आयतन, आयतन में एकक कोष्ठिका, कोष्ठिका उसका जो कि अगर आयतन बात करें तो एकक कोष्ठिका का आयतन आयतन तो वो देखिए यहाँ पर जो कि क्या हो जाएगा, तो वो हम यहाँ पर निकालेगा तो वो हमारा देखिए क्या आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो कि हम देख सकते हैं कि ये हमारा जो कि वैल्यू अगर निकालते हैं तो वो हमारा आयतन जो है निकल के आ जाएगा। देखिए जो कि छप्पन दशमलव एक एक सेंटीमीटर क्यूब बटे में, देखिए ये हमारा जो कि छप्पन दशमलव में, ये देखिए हमारा जो कि क्या है छप्पन दशमलव में एक एक सेंटीमीटर क्यूब। और बात करें यहाँ पर जो हमने पहले भी निकाला था, ये देखिए एट पॉइंट सेवन जो है five, eight point seven five into ten की पावर सेंटीमीटर क्यूब, ये जो कि पर जो कि एक एक कोष्टिका का जो कि यहाँ पे हमारा था। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा जो है इसको जो कि रखेंगे तो यहाँ पर ये जो कि हमारा छप्पन दशमलव में एक एक सेंटीमीटर क्यूब बटे में जो कि आ जाएगा आठ दशमलव सात पाँच गुणे में दस की घात माइनस तेईस माइनस तेईस सेंटीमीटर क्यूब पर जो कि एकक एकक कोष्ठिका एकक कोष्ठिका ये जो कि हो जाएगा। यहाँ से देखिए ये हमारा centimetre cube centimetre cube cancel हुआ और यहाँ से हल करेंगे तो हल करने पर देखिए ये वैल्यू हमारी जो कि यहाँ से क्या आ जाएगी, तो यहाँ से वैल्यू जो है आ जाती है निकलकर six point four one into ten की पावर में ट्वेंटी थ्री एक एकक कोष्ठिका ऊपर जाएगा तो ये आ जाएगा एकक कोष्ठिका। ये जो कि यहाँ से हम देख सकते हैं इस प्रश्न का जो कि क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का जो है हमारा उत्तर आ जाएगा। तो ये हमारा देखिए यहाँ से इसका आंसर आ जाएगा। चलिए यहाँ पर देखते हैं कौन सा विकल्प ये दिया हुआ है। ये देखिए तीसरा विकल्प हमारा six point four one into ten की पावर तेईस, दस की घात तेईस जो कि यहाँ पर एक कोष्ठिका ये दिया हुआ है। तो यहाँ से आंसर देखिए हो जाएगा, आंसर जो कि हो जाएगा तीसरा विकल्प जो दिया गया है वो यहाँ से इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो ये हमारा तीसरा विकल्प इसका आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।